आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि एप्सॉन स्कैनर का इस्तेमाल करके आप एक PDF file कितनी भी बड़ी किस प्रकार से बना सकते हैं बड़े ही आसानी से। तो आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में मैं आपको समझाने वाला हूं। तो एप्सॉन स्कैनर ओपन हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे आप डॉक्यूमेंट मोड लेंगे, उसके बाद यहाँ पे आप स्कैनर ले लेंगे, फिर यहाँ पे पेज साइज ले लेंगे, यहाँ पे आप ले लेंगे कलर ब्लैक एंड वाइट या फिर ग्रे स्केल स्कैन करना चाहते हैं वह ले लेंगे। उसके बाद यहाँ पे रिजोल्यूशन ले लेंगे, यहाँ पे सभी ऑप्शन दिखाई देंगे, जो भी आप रखना चाहते हैं वो ले लेंगे। तो मैं यहाँ पे डेढ़ सौ ले लेता हूँ। फिर यहाँ पे ये ऑप्शन दोस्तों देख सकते हैं ऑफ रहने देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे एक से अधिक पेज की PDF file अगर बनाना चाहते हैं, एक से अधिक पेज हैं फाइल के अंदर जो आप स्कैन कर रहे हैं, तो इस वाले ऑप्शन को ऑन करना है। अगर एक पेज है तो इसके ऊपर क्लिक करने की जरूरत नहीं है, लेकिन एक से अधिक पेज है तो यहाँ पे ऐड और एडिट पेज आफ्टर स्कैनिंग, तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप PDF format ले लेंगे, PDF के अंदर स्कैन करने के लिए। उसके बाद फाइल का नाम आ जाएगा और जिस लोकेशन पे सेव करना है उस लोकेशन का आप सिलेक्शन कर लेंगे। यहाँ पे सभी लोकेशन मिल जाती हैं। उसके बाद यहाँ पे पेज को PDF स्कैनर, सॉरी दोस्तों, पेज को यहाँ पे स्कैनर के ऊपर रख लेंगे। पेज को स्कैनर के ऊपर रखने के बाद आप जस्ट स्कैन पे क्लिक करेंगे, प्रथम वाला पेज स्कैन होने लग जाएगा। जैसे ये स्कैन होगा तो यहाँ पे देख सकते हैं स्कैन हो रहा है, बड़ा ही फास्ट है। तो यहाँ पे अभी स्कैन हो रहा है, स्कैन हो चुका है। जैसे स्कैन हो जाएगा कंप्लीट डिटेल में, उसके बाद इस प्रकार से आपको कुछ ही सेकंड के बाद इस प्रकार से प्रीव्यू दिखाई देगा। तो यहाँ से ऐड पे क्लिक करके पेज ऐड कर सकते हैं, लेकिन आपको एडिट पे क्लिक करना है। ये पहले वाला पेज है जो भी मैंने स्कैन किया है। अब इसी फाइल के साथ एक और पेज है तो वापस उस पेज को स्कैनर पे रख के ऐड पे क्लिक करेंगे, वह भी स्कैन होने लग जाएगा। दोस्तों देख सकते हैं ये भी स्कैन हो रहा है, ये भी कंप्लीट स्कैन हो जाएगा। स्कैन होने के बाद आपको कुछ देर वेट करना होगा और यहाँ पे जब तक दूसरे वाला पेज नहीं दिखाता तब तक आगे वाले पेज को आप स्कैन नहीं करेंगे, इस बात का विशेष करके ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पे ये दूसरे वाला पेज आ चुका है। अब तीसरा पेज है तो उसको भी ठीक इस प्रकार से आप स्कैन करेंगे। ये तीसरे वाला पेज अभी स्कैन हो रहा है, अभी आप देख सकते हैं बड़े ही आसानी से ये भी हो जाएगा। इस प्रकार से एक एक करके जितने भी पेज आप स्कैन करना चाहते हैं वो कर लेंगे, उसकी PDF file बन जाएगी। आप जाति बना रहे हैं, मूल बना रहे हैं, राशन कार्ड बना रहे हैं, कुछ भी काम कर रहे हैं मित्र पे और PDF file की जरूरत है तो इस प्रोसेस को फॉलो करके आपको PDF file बनानी है। साइज़ कम रखने के लिए आप रिजोल्यूशन कम रख सकते हैं, जिससे कि आपकी फाइल छोटी बनेगी। अब दोस्तों कोई पेज आपको यहाँ से फर्स्ट नंबर सेकंड नंबर पे चेंज करना है तो इस प्रकार से ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप कर सकते हैं। पेज डिलीट करना है तो पेज पे क्लिक करके डिलीट बटन पे क्लिक करके पेज को डिलीट कर सकते हैं। रोटेट करना है तो यहाँ पे क्लिक करके पेज को रोटेट भी आप कर सकते हैं। ये सभी ऑप्शन मिल जाते हैं। उसके बाद सभी पेज स्कैन हो चुके हैं। उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपकी PDF file आपके कंप्यूटर के अंदर सेव हो जाएगी जिस लोकेशन का आपने चयन किया है।
सेव होने के बाद आप ओपन करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं ये तीन पेज मैंने स्कैन किया तो एक ही पेज है लेकिन तीन बार स्कैन किया तो तीन पेज की ये PDF file बन चुकी है। अब अगर इसकी साइज़ अधिक बन जाती है तो उसके बाद भी आप इसे रिसाइज कर सकते हैं। तो इसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, इसी वीडियो के नीचे लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा इसमें से एक पेज रिमूव करना है या फिर एक और पेज अभी भी ऐड करना है PDF file स्कैन करने के बाद, तो ये सभी वीडियो बने हुए हैं, इसी वीडियो के नीचे लिंक अवेलेबल है, वहाँ पे ये सभी वीडियो मिल जाएंगे। तो उन वीडियो को देख के इस PDF file को एडिट करना, पेज जोड़ना, पेज डिलीट करना या फिर साइज़ को कम अधिक करना आप सीख सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना बिल्कुल आपको नहीं भूलना।